सो श्री चैतन्य महाप्रभु ने शरणागति का प्रथम लक्षण बताया दीनता। महाप्रभु कहते हैं कि जिस वृक्ष की डाली पर फल उगता है वो डाली झुक जाती है। जिसके हृदय में भक्ति रूपी प्रेम रूपी फल लगता है उसका हृदय झुक जाना चाहिए, उसका जीवन नम्र बन जाना चाहिए। भक्तों, नम्रता कोई कायरता नहीं है। दुनिया के लोग कभी-कभी नम्रता को, हम्बलनेस को कायरता समझ बैठते हैं। उनको जो समझना है समझने दो, हम तो महाप्रभु ने जो सिखाया नम्र बनेंगे और भगवान को प्राप्त करेंगे। तो पहला शरणागति का दूसरा लक्षण चैतन्य महाप्रभु कहते हैं आत्मनिवेदन। शरणागति का दूसरा लक्षण है आत्मनिवेदन। आत्मनिवेदन का अर्थ होता है अपना जो कुछ भी है वे भगवान को निवेदन कर देना। आत्म माने अपना, निवेदन माने अर्पण कर देना। शरणागति का दूसरा लक्षण, हमारे पास जो कुछ भी है वो भगवान को अर्पण कर देना, वे वे सब कुछ भगवान को निवेदन कर देना, भगवान को सौंप देना, उनको प्रदान कर देना। तो यह है आत्मनिवेदन। भक्तों, आत्मनिवेदन के आचार्य, आइडल जो है, आदर्श है बलि महाराज है। किस प्रकार से आत्मनिवेदन करना चाहिए यदि सीखना हो तो बलि महाराज की कथा सुनिएगा। बलि महाराज के पास, बलि महाराज के आंगन में जब स्वयं भगवान वामन देव पधारे, बलि महाराज ने कहा जो चाहिए वह मांगो। तीन पग भूमि मांगी, कहा और ज़्यादा मांगो, बोले नहीं तीन पग ही चाहिए। और आप सब जानते हैं दो कदम में भगवान ने पूरे ब्रह्मांड को नाप लिया। तो बलि महाराज ने कहा चिंता मत करो, आपका तीसरा चरण जो है मेरे मस्तक पर रख दो। इस प्रकार बलि महाराज ने अपना तो सब कुछ दे दिया, बलि महाराज ने अपने पास जो था वो तो सब कुछ दे दिया, लेकिन बलि महाराज ने अपने आप को भी भगवान को समर्पित कर दिया। इसे कहते हैं आत्मनिवेदन। आत्म माने अपना और हम स्वयं, हमारा जो कुछ भी है और हम भगवान को समर्पण करें, इसे आत्मनिवेदन कहते हैं। तो ये शरणागति का दूसरा लक्षण है। शरणागति का तीसरा लक्षण है गोप्तृत्वे वरण। गोप्तृत्वे वरण का अर्थ होता है कि भगवान को अपने पालनकर्ता के रूप में स्वीकार करना या अनुभव करना।
अर्थात शरणागति का ये तीसरा लक्षण है गोप्तृत्व वर्ण। इसका अर्थ होता है कि भगवान को अपने पालनकर्ता के रूप में स्वीकार करना और अनुभव करना। अर्थात रात दिन चौबीसों घंटा इस बात का रियलाइजेशन होना चाहिए कि मेरा पालन, मेरा भरण पोषण भगवान कर रहे हैं। यद्यपि हम लोग जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, काम धंधा करते हैं, लेकिन अपना भरण पोषण करने के लिए इतना काफ़ी नहीं है। जब तक भगवान हमको हेल्प न करे तब तक हमारा भरण पोषण नहीं हो सकता। इस भाव से हमें भगवान को स्तुति करनी चाहिए, इस भाव से हमें जीना चाहिए। नहीं तो विचार करो, कुछ लोगों के पास बहुत धन हो जाए तो वो धन को खा थोड़ी सकते हैं। जब तक भगवान की पत्नी पृथ्वी, जब तक भगवान इस पृथ्वी से अन्न न उगाए, जब तक भगवान ऑक्सीजन हवा न दे, पानी न दे, हम धन का क्या करेंगे? सो अल्टीमेटली हमारे जीवन का पालन भगवान करते हैं। शरणागति का तीसरा लक्षण है गोप्तृत्व वर्ण, अर्थात भगवान हमारे पालन करता है। शरणागति का चौथा लक्षण बताते हुए कहते हैं अवश्य रक्षिबे कृष्ण विश्वास पालन। ये थोड़ा सा लंबा है। अवश्य रक्षिबे कृष्ण विश्वास पालन। ऐसा विश्वास होना चाहिए कि अवश्य रक्षिबे कृष्ण, कि कृष्ण हमारी अवश्य रक्षा करेंगे। ऐसा दृढ़ विश्वास होना चाहिए। श्रद्धा शब्दे विश्वास कहे सुदृढ़ निश्चय, कृष्ण भक्ति कैल सर्व कर्म कृत है। दृढ़ विश्वास होना चाहिए कि भगवान हमारी रक्षा करेंगे। और ये देखा गया है प्रहलाद महाराज के जीवन में, अम्बरीश महाराज के जीवन में। प्रहलाद महाराज को मारने के लिए शंड और अमर ने कृत्या प्रकट की और कृत्या हाथ में त्रिशूल लेकर प्रहलाद की ओर दौड़ते हुए आई, लेकिन प्रहलाद अपने स्थान से एक कदम भी पीछे नहीं हटे। भागवत के नवम स्कंद में भी वर्णन है कि दुर्वासा ऋषि ने अपनी जटा उखाड़कर कृत्या प्रकट की और हाथ में तलवार लेकर दौड़कर वह कृत्या अम्बरीश महाराज को मारने के लिए आई। वहां शुकदेव गोस्वामी कहते हैं कि न चचाल भू, वह कृत्या अम्बरीश के पेट में तलवार डालने ही वाली थी, फिर भी अम्बरीश महाराज को भगवान में इतना विश्वास था कि यदि मैंने भगवान की सच्ची भक्ति की है तो ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तो न चचाल भू, इसे कहते हैं अवश्य रक्षी बे कृष्ण विश्वास पालन, कृष्ण हमारी अवश्य रक्षा करेंगे। तो ये है शरणागति का चौथा लक्षण। शरणागति का पांचवा लक्षण, भक्ति अनुकूल मात्र कार्य स्वीकार।
भक्ति प्रतिकूल भाव वर्जन अंगीकार, षडंग शरणागति। कहते हैं शरणागति का पांचवा लक्षण भक्ति अनुकूल मात्र कार्य स्वीकार। अर्थात भक्ति में जो अनुकूल कार्य है उसी को ही स्वीकार करना चाहिए। भक्ति के अनुकूल कार्य को स्वीकार करना चाहिए। कई बार कुछ कुछ बच्चे, आजकल के जवान बच्चे तर्क देते हैं, इवन डिवोटी डिवोटी के बच्चे, कि srila prabhupada ने कहा no meat eating, no gambling, no intoxication. Prabhupada ने कभी ऐसा तो नहीं कहा कि टीवी नहीं देखना चाहिए। प्रभुपाद ने ऐसा तो नहीं कहा कि फेसबुक, हालांकि प्रभुपाद के टाइम में फेसबुक नहीं था, प्रभुपाद ने ऐसा तो नहीं कहा फेसबुक नहीं देखना चाहिए, चैटिंग नहीं करना चाहिए। तो ये एक जो पॉइंट है ना शरणागति का, ये पांचवा लक्षण, इसमें ये सारी बात आ जाती है। ये शरणागति के पांचवें लक्षण का अर्थ है भक्ति के अनुकूल कार्य को स्वीकार करना। भक्ति में जो अनुकूल है ऐसे ही कार्य करना। और शरणागति का छठा लक्षण है भक्ति के प्रतिकूल कार्य को त्याग देना। प्रतिकूलस्य वर्जनम, अनुकूलस्य संकल्प प्रतिकूलस्य वर्जनम। अनुकूल कार्य को स्वीकार करना और प्रतिकूल कार्य को त्याग देना। सो इस प्रकार से षडंग शरणागति हैया छे जहार, ये छह प्रकार की शरणागति जहां पर होगी तो कहते हैं ताहार प्रार्थना सुने श्री नंद कुमार, उसी की प्रार्थना नंद कुमार भगवान कृष्ण सुनेंगे। तो अब तक हमने ये जाना कि गजेंद्र हो या भगवान हो या कुंती हो या कोई भी हो, भागवत में किसी ने प्रार्थना और स्तुति की तो भगवान उनकी सुनते हैं। हमारी क्यों नहीं सुनते? क्योंकि हमारी प्रार्थना स्तुति में शरणागति नहीं है। तो हमने ये जाना शरणागति किसे कहते हैं। शरणागति छह लक्षण वाली होती है। ये छह लक्षण जिसमें हो उसे शरणागति कहा जाता है। अब ये तो हो गया इन्फॉर्मेशन कि शरणागति किसे कहते हैं, लेकिन अब मेन प्रश्न ये है कि ये शरणागति प्राप्त कैसे होगी, ये शरणागति हमारे जीवन में आएगी कैसे? क्योंकि दुनिया के दुकान और मॉल में सब कुछ मिलता है, शरणागति नहीं मिलती है। ये शरणागति कहाँ से मिलेगी? तो इसी भजन में ठाकुर भक्ति विनोद आगे बहुत सुंदर कहते हैं, रूप रघुनाथ पदे दंते त्रीण धरी, रूप रघुनाथ पदे दंते त्रीण धरी भक्ति विनोद पड़े दुई कर जोरी। भक्ति विनोद पड़े दुई पद धोरी। कांदिया कांदिया बले आमित अधम शिखाय शरणागति करह उत्तम। ठाकुर भक्तिविनोद कहते हैं कि ये शरणागति कहाँ से आएगी, शरणागति का भाव कहाँ से आएगा? तो कहते हैं रूप रघुनाथ पदे, रूप गोस्वामी रघुनाथ दास गोस्वामी जैसे महान संतों के चरणों में दोनों हाथ जोड़कर और कांदिया कांदिया जब तक रोते हुए हम प्रार्थना नहीं करेंगे तब तक ये शरणागति हमारे जीवन में नहीं आएगी। भक्तों, हम, हम, हमें और शरणागति के बीच में बहुत बड़ा फासला है। इसे मिटाने के लिए, ऐसी शरणागति को प्राप्त करने के लिए रूप रघुनाथ जैसे चैतन्य महाप्रभु की परंपरा में किसी शुद्ध गौड़ीय भक्तों के चरणों में रोते रोते प्रार्थना करेंगे, तब जाकर वे कृपा करेंगे और हमारे जीवन में ये शरणागति का भाव आएगा। सो जीवन में प्रयास होना चाहिए और साथ ही साथ इन आचार्यों के चरणों में कांदिया कांदिया रोते रोते प्रार्थना करनी चाहिए कि आप हमें शरणागति सिखाइए, हमारे जीवन में शरणागति का भाव आए, ऐसी कृपा कीजिए। और जब शरणागति का भाव आए, आचार्यों की कृपा हो और हम भगवान से प्रार्थना करें, तब भगवान हमारी वो प्रार्थना सुनते हैं और हमें दर्शन देते हैं।